Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start chapter number 9 of class 5th EVS, which is Up You Go. ये जो चैप्टर है आपका ये माउंटेनियरिंग के बारे में है। माउंटेनियरिंग एक एडवेंचरस एक्टिविटी है जिसमें कि आपको माउंटेन को क्लाइंब करना होता है। ये चैप्टर आपका केंद्रीय विद्यालय के टीचर ने अपना एक्सपीरियंस इसमें लिखा है। एक माउंटेनियरिंग कैंप में उन्होंने क्या-क्या चीज़ें देखी, क्या वहाँ का शेड्यूल होता है, क्या इक्विपमेंट्स की आपको ज़रूरत होती है माउंटेन को क्लाइंब करने के लिए एंड एवरीथिंग। तो चलिए चैप्टर को रीड करेंगे, इनके एक्सपीरियंस से हम भी कुछ सीखेंगे। अगर कोई भी बच्चा नया हो चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट टाइम कोई भी वीडियो अगर आपकी क्लास की आती है तो उसको आप मिस ना करें। ये बात है सेकेंड फरवरी 1984 की और नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग जो कि उत्तरकाशी में है। We were at mountaineering camp and were very excited. हम एक माउंटेनियरिंग कैंप में थे और बहुत एक्साइटेड थे। माउंटेनियरिंग ऐसे नहीं होती कि आप सीधा गए और माउंटेन पर चढ़ना शुरू कर दिया, नहीं, कुछ लोग होते हैं जो कि आपको गाइड करेंगे ऑब्वियसली। तो वो कैंप होता है पूरा बहुत सारे लोगों का और सब मिलके ही माउंटेन को क्लाइंब करते हैं। Twenty of us were teachers from Kendriya Vidyalaya. हम केंद्रीय विद्यालय के ट्वेंटी टीचर्स भी थे उसमें। There were other women from banks and other institution. कुछ वुमेन थी बैंक से, कुछ इंस्टी-, बाकी इंस्टीट्यूशन से। Today was the second day of the camp. आज कैंप का दूसरा दिन है। इन द मॉर्निंग, सुबह, as I got out of bed, जब मैं बेड से उठी, and put my foot down, और मैंने पैर नीचे रखा, आई स्क्रीम्ड इन पेन, मैं दर्द से चिल्लाने लगी। I remember yesterday's 26 kilometre walk with the heavy rucksack on my back. मुझे याद है कि कल मैंने 26 किलोमीटर हम लोगों ने वॉक किया था। पहले प्रिपेयर किया जाता है आपको माउंटेन क्लाइंबिंग से पहले, तो पहले दिन इनको 26 किलोमीटर तक चलाया गया, वॉक कराया गया और, अ, कमर पे एक रक सैक भी था जिसमें कि बहुत सारा सामान होता है, आपका एक बैग होता है, तो उसकी वजह से इनके पैरों में दर्द हो रहा है। I was afraid to go back to the steep climb, और मुझे अब डर लग रहा था कि इतनी जो स्टीप खड़ी चढ़ाई है उस पर मैं कैसे चढ़ूंगी। And the rough narrow path, और इतने रफ कंकड़ पत्थर वाले पाथ होंगे, रास्ते होंगे, बहुत नैरो मतलब बहुत संकरे, बहुत पतले भी होंगे, उन पे मैं कैसे जाऊंगी, तो इस चीज़ से मुझे डर लग रहा था। With tears in my eyes, अपनी आंखों में आंसू लेके, I started walking slowly towards the room of brigadier Gyan Singh. मैं ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह के रूम की तरफ वॉक करके जाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपको बताया सुबह उठी है तो बहुत पेन है। आप भी अगर किसी दिन, अ, बहुत खेल लेते हैं, कुछ ऐसी फिजिकल एक्टिविटी कर लेते हैं, तो नेक्स्ट डे आपको उस दिन तो नहीं पता लगता, नेक्स्ट डे पता लगता है।
ज्ञान, ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह जो थे वो डायरेक्टर थे उनके एडवेंचरस कोर्स के, तो ये उनके पास जाती है। I was thinking of what I would say to excuse myself from that day's trek. और मैं ये सोच रही थी कि मैं क्या बहाना बनाऊँ, क्या एक्सक्यूज़ दूँ कि मैं उस दिन के ट्रैक से, उस दिन की ट्रैकिंग से बच जाऊँ। सडनली एकदम से I heard his deep voice behind, from behind, मुझे उनकी आवाज़ सुनाई देती है पीछे से, बहुत डीप वॉइस, बहुत गहरी voice. Madam what are you doing here at breakfast time? Madam आप ब्रेकफास्ट टाइम पर यहाँ क्या कर रही हैं? हरी अप, जल्दी कीजिए, otherwise you will have to trek on an empty stomach, नहीं तो आपको खाली पेट ही ट्रैकिंग करनी पड़ेगी। ट्रैकिंग, आप सोचेंगे ट्रैकिंग क्या होता है, ट्रैक करना पड़ेगा। ट्रैकिंग कुछ नहीं, सिंपल वॉकिंग। जब आप नॉर्मल चलते हैं तो उसको वॉक करना कहते हैं, लेकिन अगर आप किसी मुश्किल रास्ते पर चल रहे हैं, ऐसे कि उसमें जो कि बहुत ही नैरो है, बहुत ही जो है चलना जहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल हो, उसे हम ट्रैक करना कहते हैं। Okay sir, sir I could not say any more, मैं सर सर ही कह पाई, आगे कुछ बोल ही नहीं पाई। You have come to tell me that you have blisters on your feet, क्या तुम मुझे ये कहने आई हो कि तुम्हारे पैरों में ब्लिस्टर्स, छाले हो गए हैं? That you can not walk, कि तुम चल नहीं सकती, है ना, यही कहने आई हो? तो वो कहती है यस सर, यही मैं कह रही थी। That's nothing new, ये तो कुछ नया नहीं है। Now get ready quickly, अब जल्दी से जाके तैयार हो जाओ। ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह ने इनकी बात ही नहीं सुनी। ये देखिए, ये उनकी पिक्चर दी हुई है, क्योंकि शायद से ये बहुत कॉमन होगा, सभी कोई पैर में दर्द होगा, सब बहाना बनाने की सोचते होंगे। तो उन्होंने कहा ये तो नॉर्मल है, कोई नया नई बात नहीं है, जाओ जल्दी से तैयार हो जाओ। आई हंग माई हेड, मैं अपने सर को नीचे हंग करती हूँ, नीचे झुकाती हूँ, and rushed back to get ready, और जल्दी से जा, जाती हूँ तैयार होने के लिए। I had just turn when I heard his voice, मैं अभी मुड़ी ही थी कि मुझे फिर से अगेन उनकी वॉइस सुनाई देती है। लिसन मैडम, सुनिए, you will lead group number seven, आप ग्रुप नंबर सेवन की लीडर होंगी। You will have to help any member who has difficulty climbing the mountain, जिसको भी माउंटेन क्लाइंब करने में, पहाड़ पे चढ़ने में परेशानी होगी, डिफ़िकल्टी होगी, आप उनकी हेल्प करेंगी, आप उनकी लीडर होंगी। You have already been told about the responsibilities of a group leader in the mountains, आपको पहले ही बताया जा चुका है कि ग्रुप लीडर की कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो कहाँ तो ये सोच रही थी कि मुझे जाना ही ना पड़े, आज छुट्टी मिल जाए, और कहाँ इनको ग्रुप लीडर बना दिया जहाँ इन्हें अपने साथ साथ दूसरों की भी हेल्प करनी होगी। टेल, अब आप बताइए, have you ever seen mountains, क्या आपने कभी पहाड़ देखे हैं? हैव यू ऑल्सो, क्या आपने कभी पहाड़ को क्लाइंब किया? When and where, तो ये आप ही के लिए क्वेश्चन है। How far you have walked at once, एक बार में आपने मैक्सिमम कितना वॉक किया है? How far can you walk, और कितना आप वॉक कर सकते हैं। What do you think about paths on mountains, पहाड़ों के जो रास्ते होते हैं वो स्लोपिंग होते हैं, ऑब्वियसली सीधे नहीं होते, बिल्कुल ऐसे थोड़े से ढलावदार होते हैं, एंड कर्व्ड भी होते हैं रास्ते, क्योंकि जहाँ आपको थोड़ा सा पहाड़ काट के बनाए जाते हैं तो जनरली जिग जैग होते हैं, ऐसे बिल्कुल सीधा आपको रास्ता मिलेगा ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो स्लोपिंग होते हैं, कर्व्ड होते हैं, रफ होते हैं, ऑब्वियसली पत्थर होते हैं बीच में काफ़ी सारे।
आपको सॉरी आपको पिक्चर भी उसकी ड्रॉ करनी है और स्लोपिंग कर्व्ड एंड पिक्चर एक दिखा देते हैं, बाकी आप अपनी तरफ से भी जैसा आप सोचते हैं वैसा भी ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखिए पहाड़ का रास्ता है, ऊपर की तरफ है और प्लस जिग जैग करके बनाया हुआ है। Okay, so next topic is a big responsibility, एक बड़ी जिम्मेदारी। I started thinking about what a leader must do. अब मैं ये सोचने लगती हूँ कि लीडर को क्या-क्या करना पड़ता है, क्योंकि अभी लीडर बन गई है। सबसे पहले काम है, और ये लीडर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप भी देख लीजिए, ये एग्जाम में भी पूछी जाती है। Help others in carrying their bags, दूसरों की मदद करना उनके बैग्स को कैरी करने में। Let the group go ahead and keep to the last. Leader कभी भी माउंटेनियरिंग के कैंप में सबसे आगे नहीं चलता, सबसे पीछे चलता है। सारे ग्रुप मेंबर्स आगे चलेंगे और आप सबसे पीछे होंगे उनमें। Help those who can not climb properly, अगर कोई अच्छे से क्लाइंब नहीं कर पा रहा है, चढ़ाई नहीं कर पा रहा है, उनकी हेल्प करनी है। Find a good place to stop and rest, एक अच्छी जगह आपको ढूंढनी है जहाँ पर आप रुक सके और रेस्ट कर सकें। Look after those who are not well, अगर कोई बीमार है, वेल नहीं है, ठीक नहीं है, तो उनको लुक आफ्टर करना, उनकी देखभाल करना आपका काम है। Arrange for food for the group, group के लिए फूड अरेंज करना। तो इतने सारे काम होते हैं एक लीडर के। The most important thing is to be ready to, to be punished even when someone else may have made a mistake. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कि कोई भी आपके ग्रुप का कोई भी मेंबर अगर कोई गलती करता है, कोई मिस्टेक करता है, तो पनिशमेंट आपको मिलेगी, आपको पनिश होने के लिए तैयार रहना है। I realise that there was a special kind of discipline here. मैंने देखा कि यहाँ तो बहुत अलग तरीके का डिसिप्लिन है। I wondered whether the camp will still be fun. अब मैं सोच रही थी क्या इस कैंप में आगे मज़ा आएगा, पहले ही पैर दुख रहे हैं, ऊपर से ग्रुप लीडर बना दिया, इतनी जिम्मेदारी आ गई, तो पता नहीं अब क्या होगा। चलिए अब ग्रुप नंबर सेवन की बात करते हैं जिनकी ये ग्रुप लीडर है। Group number seven include girls from Assam, Manipur, Mizoram, Meghalaya, Nagaland. मतलब नॉर्थ ईस्ट की ज़्यादा लड़कियां थी यहाँ पर, ये सारे आपके नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं। I was the only teacher from Kendriya Vidyalaya in this group, और मैं अकेली ही केवी की टीचर थी इस ग्रुप में। I was happy to meet my new group members, नए ग्रुप मेंबर्स से मिलके मुझे अच्छा लगा। Most of them could not speak Hindi well, उनमें से ज़्यादातर जो लड़कियां हैं वो हिंदी अच्छे से नहीं बोल सकती थी क्योंकि उनकी अपनी नेटिव लैंग्वेज होती है। जैसे मिज़ोरम में मिज़ो बोली जाती है, असम में असमीज़ बोली जाती है, ये आपने देखा भी होगा प्रीवियस चैप्टर्स में। I still feel bad after being together for twenty one days. I could not talk even once with Khondonbi from Mizoram. और मुझे अभी भी इस बात का बहुत बुरा लगता है कि हम इक्कीस दिन साथ रहे कैंप में, लेकिन आज तक मैं खोंदोनबी जो कि मिज़ोरम से आई थी उसके साथ बात नहीं कर पाई क्योंकि उनको हिंदी नहीं आती थी obviously. She spoke only Mizo, वो सिर्फ अपनी लोकल लैंग्वेज मिज़ो बोलती थी। But in our heart we grow close to each other. लेकिन कई बार ऐसा होता है आप किसी के साथ है, भले आप बात नहीं कर सकते, वो कहते हैं ना दिल मिलने की बात होती है, तो वो कहते हैं कि मुझे लगता है हम कहीं ना कहीं बाय हार्ट क्लोज ही थे।
आप बताइए what do you think about the responsibilities of a group leader? आप क्या सोचते हैं ग्रुप, ग्रुप लीडर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में? क्या मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उसकी? सबसे पहले तो हेल्प करना, हेल्पिंग मेंबर्स ऑफ ग्रुप। आपको हमेशा तैयार रहना है अपने ग्रुप मेंबर्स की हेल्प करने के लिए। दूसरा, लीड द ग्रुप, ग्रुप को लीड करना, भले ही आप सबसे लास्ट में चलते हैं लेकिन आप ही उन्हें बताएंगे कहाँ जाना है, कहाँ रेस्ट करना है and everything. And manage their needs, जो भी ज़रूरत है उनकी, चाहे मेडिसिन की है, चाहे रेस्ट करने की है, चाहे खाने की है, मैनेज देयर नीड्स, उनकी जो भी ज़रूरत है उनका आप ध्यान रखेंगे। ये तीन मोटे-मोटे अगर हम देखें तौर पे ये तीन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनकी। Next is how would you feel if you were made the leader in such a camp. अगर आपको ऐसे कैंप में लीडर बना दिया जाए तो आपको कैसा फील होगा? तो आप डेफिनेटली थोड़ा, आपको क्लास में भी टीचर अगर मॉनिटर बनाती है तो आपको बड़ा प्राउड फील होता है, कॉन्फिडेंट फील होता है कि मुझ में शायद कुछ ऐसी बात है। तो आप लिखेंगे I will feel confident, confident. और थोड़ा अगर ज़्यादा लिखना चाहे तो आप लिख सकते हैं कि मैं जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है अपनी उनको अच्छे से मैनेज करूँगा, I would successfully manage my responsibilities. What does a monitor in your class have to do? आपके क्लास में मॉनिटर को क्या काम करने पड़ते हैं? तो सबसे पहले तो वो क्लास के जो कुछ आइटम्स हैं उनको अरेंज करता है, arrange duster, chalk etcetera, teacher के लिए ये चीज़ें अरेंज करता है और टीचर की एब्सेंस में क्लास को मैनेज करता है। मैनेज क्लास, किसी की लड़ाई हो गई है, कोई बच्चा शोर कर रहा है, क्लास को डिस्टर्ब कर रहा है, वो सब मॉनिटर को ही देखना होता है। इन टीचर्स एब्सेंस, ये दो मेन जिम्मेदारी उसकी होती है। उसके बाद अगर कहीं जाना है, मान लीजिए आपको ग्राउंड में जाना है, कंप्यूटर लैब में जाना है, लाइब्रेरी जाना है, तो वही आगे चलता है, लीड करता है, देखता है कि सभी बच्चे लाइन में हो, डिसिप्लिन बनाए रखें, इंश्योर करता है कि डिसिप्लिन रहे आपकी क्लास। ओके, तो ये मेन दो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। Would you like to be the class monitor? क्या आपको क्लास मॉनिटर बनना पसंद है? ये सभी को पसंद है, I am sure सबका आंसर यस होने वाला है। एंड वाई, क्यों आपको क्लास मॉनिटर पसंद है? क्योंकि हर किसी को चैलेंजिंग टास्क पसंद होते हैं। क्लास में सभी बच्चे एक जैसे, मॉनिटर थोड़ा सा डिफरेंट होता है, डिफरेंट होना सबको अच्छा लगता है ताकि आप अलग दिखे क्लास में। तो आप लिखेंगे yes, uh, I like to do challenging task. Okay, चलिए आगे आते हैं इसी के साथ ही क्रॉसिंग द रिवर। अब रिवर क्रॉस फिफ्थ जनवरी अगले दिन की बात है, ये रिवर इन्हें क्रॉस करनी है। वी गॉट विटामिन सी, हमें vitamin C, iron tablet and hot chocolate milk दिया गया ब्रेकफास्ट में।
These were given for strength and to keep us warm in the cold, क्योंकि माउंटेन पर ठंड होती है तो थोड़ी वार्मथ रहे इसलिए हॉट चॉकलेट मिल्क, और आपको स्ट्रेंथ मिले इसके लिए विटामिन सी और आयरन की टैबलेट दी जाती है। Every morning there would be a medical checkup, हर सुबह मेडिकल चेकअप होता है। We tied our bandages and count the days left. हम अपनी जो बैंडेजेस थी उनको, जो पट्टियाँ थी उनको टाइट करते थे और दिन गिनने लगते थे अभी कितने दिन और बचे हैं, क्योंकि बहुत हेक्टिक शेड्यूल होता है। एडवेंचर एडवेंचरस एक्टिविटीज़ पसंद ज़रूर होती है आपको, लेकिन अगर आपने वहाँ पे फिर एडमिशन लिया ट्वेंटी वन डेज़ के लिए, फिर आपको वो परफॉर्म करना ही है, सिर्फ आप थक गए हैं इसकी वजह से आप मना नहीं कर सकते। हालाँकि अगर आपको कोई मेडिकल इशू है तो उसके लिए मेडिकल चेकअप होता है, फिर आपको रेस्ट दे दिया जाएगा। After an eight kilometre trek, आठ किलोमीटर ट्रैकिंग के बाद, चलने के बाद, we reached a river. हम एक रिवर पर पहुँचते हैं। माउंटेन्स में आप जानते हैं बहुत सारी नदियाँ भी होती है। There was a thick rope tied across the river, और ट्रैकिंग का पूरा ध्यान रखा जाता है। तो वहाँ पे क्या किया गया था, रिवर के अक्रॉस एक से दूसरी तरफ एक रस्सी बांधी हुई थी। ये बीच में नदी जा रही है, इधर से इधर रस्सी बांधी हुई है। देयर ओके, एक मोटी रस्सी from one bank to other, एक किनारे से दूसरे किनारे पर। The rope was tightly fixed to pegs और pitons on both the sides. देखिए ये है जिसको कि पेग या फिर पाइटन, पिटॉन बोला जाता है, पिटॉन सही प्रोनाउंसिएशन है वैसे। ये होता क्या है, इधर से इनके बीच से रस्सी निकाली जाती है और ये आपके जो पत्थर है वहाँ पर उसमें गाड़ दिया जाता है ताकि वो टूटे ना। ओके, तो दोनों ही साइड रस्सी को, रोप को पिटॉन से, पेग से क्या किया हुआ था, टाइटली बांधा हुआ था दोनों बैंक की तरफ। ये एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, पिक्चर देखे तो इस, इनका नाम है piton, P I T O N. I was feeling nervous, मैं बहुत नर्वस थी, डर लग रहा था। I started thinking what would happen if the room rope came out. अगर रस्सी बाहर निकल गई वहाँ से तो क्या होगा, डर लगता है ना कई बार। I was trying to estimate how wide the river was, और मैं ये कोशिश कर रही थी एस्टिमेट करने की कि रिवर कितनी चौड़ी होगी, कितनी विड्थ होगी इसकी। Our instructor tied a rope around his waist, हमारा जो इंस्ट्रक्टर था, इनके साथ में इंस्ट्रक्टर भी था जो इंस्ट्रक्शन करता है कि कैसे आगे जाना है। उन्होंने अपनी वेस्ट के कमर पे एक रस्सी बांधी and put a sling in it. ये देखिए स्लिंग ये होते हैं, आपको चीज़ें दिखा देते हैं ताकि ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो आपको। इसमें क्या होता है, ये होते हैं स्लिंग्स। अगर इसको आप, आपने शायद देखे भी होंगे, यहाँ से प्रेस करेंगे थोड़ा सा हल्का सा हाथ से तो ये अंदर की तरफ चली जाती है और ये हुक आप एक अपने वेस्ट पे जो रस्सी बांधी है उससे अटैच कर लेते हैं और यहाँ से इसको थोड़ा सा प्रेस करके यहाँ पर जो रस्सी ऊपर टंगी हुई है उससे अटैच कर देते हैं ताकि आप क्या हो उसके साथ अटैच हो जाए जो ऊपर रस्सी। और फिर ये एक सेकेंड, हम्म, इसको उस रस्सी के ऊपर थोड़ा सा स्लाइड करते हुए दूसरी तरफ आप पहुँच जाते हैं। ओके, तो इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है और ये माउंटेनियरिंग टूल में यूज़ होता है, इन्हें हम कहते हैं स्लिंग। तो तीन चीज़ें हमने पढ़ी जो अभी तक इनको ज़रूरत पड़ी, एक रस्सी की ज़रूरत पड़ी, एक, अ, स्लिंग की और एक पीटॉन की। ओके, एक तरीके का हुक होता है ये।
He then put the sling on the thick rope tied across the river. उन्होंने स्लिंग को, वो जो हुक था उसको प्रेस करके उस पर टांग दिया, जो रस्सी थी रिवर के अक्रॉस जो बंधी हुई थी। Walking through the icy water, उसके बाद आइसी वाटर पे वॉक करते हुए ताकि नीचे गिरे ना, ऊपर से आपको एक ग्रिप मिल जाए, इसलिए ये बांधी जाती है। He went to the other side, वो दूसरी साइड पहुँच गए। No one was ready to step into the fast flowing river, कोई भी तैयार नहीं था इतनी तेज़ बहती हुई रिवर्स के अक्रॉस जाने के लिए। Everyone was pushing each other to go first, सब एक दूसरे को धक्का दे रहे थे, तुम पहले जाओ, नहीं नहीं तुम पहले जाओ। I stood last in the line, और क्योंकि ये ग्रुप लीडर थी, सबसे लास्ट थी, ये लास्ट में खड़ी हुई थी, तो ये सबसे लास्ट थी लाइन में, hoping that no one would see me, और मैं ये सोच रही थी कोई मुझे ना देख ले, कहीं ये ना कह दे ये लीडर है, आओ इनको पहले जाने दो। Just then our instructor came near me, तभी इंस्ट्रक्टर मेरे पास आते हैं, विद द स्लिंग, उनके हाथ में स्लिंग और रस्सी होती है। I knew that there was no escape now, और मुझे समझ आ गया था कि अब बचने का कोई तरीका नहीं है, कोई एस्केप नहीं है यहाँ से। I was ready, मैं तैयार थी, but did not have the courage, लेकिन हिम्मत नहीं थी मुझमें। Sir could guess my fear, sir ने गेस कर लिया कि मैं डरी हुई हूँ। He called out loudly, वो उन्होंने ज़ोर से कहा, three cheers for Sangeeta madam, Sangeeta madam को चीयर अप करो। And before I knew it someone has gently pushed me into the water. और इससे पहले कि जैसे लोग चिल्लाते हैं ना कि हाँ चलो Sangeeta you can do it, तुम कर सकती हो, मैं इससे पहले कुछ देख पाती, किसने मुझे पानी में पुश कर दिया, धक्का दे दिया। I felt as if my feet were frozen, मुझे ऐसा लगा कि मेरे पैर बिल्कुल जम गए हैं। I started shivering, और मैं कांपने लगी। My teeth were chattering, मेरे जो दांत हैं वो किटकिटा रहे थे। I could hold the rope and started pulling my feet firmly on the river bed. मैंने अपने जो रोप थी उसको पकड़ा, रस्सी को जो स्लिंग से अटैच थी, और जो पैर थे उसको रिवर बेड के ऊपर फर्मली रखा, नदी जो बह रही थी उसके ऊपर। वहाँ की जो नदियाँ होती हैं वो जमी होती है मोस्टली, पानी भी बहुत ठंडा होता है, बिल्कुल आइस जैसा आपको लगेगा। As I walk further in, जैसे मैं आगे गई, the river got deeper and slowly the water reach up my neck. पानी ऊपर ऊपर तक आता रहा, जो नदी है वो गहरी गहरी होती रही और पानी मेरी नेक तक आ गया। In the middle of the river I lost my balance, river के बिल्कुल बीच में जाके मेरा बैलेंस थोड़ा सा ख़राब हो गया। एंड स्टार्टेड स्लिपिंग, और मैं फिसलने लगी। I was so scared, मैं इतनी डर गई थी, एंड फेल्ट सो कोल्ड, और मुझे इतना ठंड भी लग रही थी, that the rope slip from my hand, मेरे हाथ से रस्सी छूट गई। I started shouting for help, और मैं मदद के लिए चिल्लाने लगी। I was sure, मुझे यकीन था, if I would be carried away by the river, कि नदी मुझे आज बहा के ले जाएगी। बट नो, लेकिन नहीं। I found that I was tied with the rope to the sling. मैंने देखा कि इसलिए वो स्लिंग से ऊपर बांधा जाता है कि आप अगर हाथ से रस्सी आपके छूट जाए तो एटलीस्ट आपकी कमर से जो रस्सी बंधी है उसमें जो स्लिंग लगी है और ऊपर वही स्लिंग रोप से अटैच है, तो वो आपको वहाँ पर पकड़े रखती है।
Hold the rope, hold the rope, रस्सी को पकड़ लो। I could hear the shout, उधर से लोग चिल्ला रहे थे। I somehow manage to get hold of the rope, मैंने किसी तरीके से मैनेज किया, रस्सी को पकड़ा। And pull myself forward, और अपने आप को आगे की तरफ पुल किया, धकेला। स्लोली विद सम करेज, थोड़ी हिम्मत से, I reach the river bank, मैं नदी के किनारे तक पहुंची। I felt a special kind of happiness as I came out of the water, और जब मैं पानी से बाहर आई एक अलग ही खुशी थी। यही होता है एडवेंचरस एक्टिविटीज़ में, पहले आपको डर लगता है लेकिन जब आप उसको कर लेते हैं काम को तो अलग ही खुशी होती है। Happiness on finishing a challenging task, जो खुशी होती है एक चैलेंजिंग टास्क को फिनिश ख़त्म करने में, वो खुशी थी मेरे चेहरे पर। Now standing on the bank, अब मैं दूसरे किनारे पर खड़ी थी। I was calling out to other to hold the rope tightly, अब मैं दूसरों को कह रही थी कि रस्सी अच्छे से पकड़े रहना, उसको छोड़ना मत। I knew that this confidence was a result of facing the challenge with courage, और मुझे पता था ये कॉन्फिडेंस मेरे में इसलिए आया क्योंकि मैंने उस चैलेंज को करेज से, हिम्मत से फेस किया। तो चलिए स्टूडेंट्स, अभी के लिए इतना ही, पार्ट वन में इतना ही कवर करेंगे। Rest of the chapter we will do in part two video. Thank you so much for watching. Hopefully यहाँ तक जो चैप्टर कराया है उतना आप सभी को समझ में आ गया होगा अच्छे से।